हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कंपनी ऑडिट। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे सेक्शन 139 अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे manner and procedure of selection of auditor, कि कैसे हम ऑडिटर को सेलेक्ट करते हैं, क्या प्रोसीजर है, क्या तरीका है। इसमें क्या है, सबसे पहले क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस देखेंगे। क्वालिफिकेशन देखेंगे वो सीए है या नहीं, एक्सपीरियंस देखेंगे उसका कौन देखेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर देखेगा, ऑडिट कमेटी। किसी किसी कंपनी में ऑडिट कमेटी बनाना मैंडेटरी होता है तो उस केस में ऑडिट कमेटी देखेगी। जहां ऑडिट कमेटी नहीं बनती है वहां बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चेक करेगा उसका क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस। उसके बाद क्या है, वाइल कंसिडरिंग द अपॉइंटमेंट, जब उसका अपॉइंटमेंट देखेगा तो उसमें ये दो चीज चेक करेगा। ये हमारा प्रोफेशनल मिसकंडक्ट, पीएम यानी प्रोफेशनल मिसकंडक्ट से रिलेटेड है कि कोई प्रोफेशनल मिसकंडक्ट के रिगार्डिंग कोई ऑर्डर पास हो चुका है अगेंस्ट द प्रपोज्ड ऑडिटर, जिस ऑडिटर को अपॉइंट कर रहे हैं प्रोसीडिंग उसके अगेंस्ट पेंडिंग है, ये चीजें चेक करी जाएंगी। अब हम देखेंगे ऑडिटर को अपॉइंट करने का प्रोसीजर क्या है। इसमें सबसे पहले क्या होता है, ऑडिट कमेटी होती है, ठीक है। ऑडिट कमेटी उस नेम को, जो जिस बंदे को इंडिविजुअल या फिर फर्म जिसको भी ऑडिटर बनाना है उस नेम को रिकमेंड करेगी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वहां एग्री करेगा या डिसएग्री करेगा, दो केस बन सकते हैं। अगर एग्री करता है तो उस नेम को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मेंबर को बता देगा आगे चल के, ठीक है, मेंबर को रिकमेंड, मेंबर को नेम रिकमेंड कर देगा, ठीक है। अब यहाँ क्या है, अगर वो डिसएग्री करता है तो उस केस में क्या होगा, ये refer back recommendation to the audit committee, अपने सुझाव को ऑडिट कमेटी को दे देगा और रीजन बताएगा कि उसने क्यों डिसएग्री करा है, ठीक है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अगर डिसएग्री करता है तो अपना जो भी उसका सुझाव है उसको ऑडिट कमेटी को दे देगा, ठीक है, ऑडिट कमेटी को दे देगा और रीजन बताएगा फॉर द डिसएग्रीमेंट, क्यों मना कर रहा है। तो अब क्या करेगा ऑडिट कमेटी आगे चलकर क्या करेगी, ऑडिट कमेटी उसको रिकंसिडर करेगी, इसने अपना सुझाव दे दिया, ठीक है। इस केस में क्या है, ऑडिट कमेटी अब रिकंसिडर करेगी अपने ओरिजिनल रिकमेंडेशन को, जो भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को स्टार्टिंग में इसने रिकमेंडेशन दी थी ना, उसको दोबारा से रिकंसिडर करेगी and agree with the board of director, ठीक है। अगर उससे सहमत हो जाती है या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर एग्री कर जाता है ऑडिट कमेटी से, मतलब मैटर कुल मिलाकर सॉल्व हो जाता है, तो उस केस में क्या है, उस नेम को रिकमेंड कर दिया जाता है मेंबर्स को, ठीक है। अगर audit committee does not reconsider, अपनी पुरानी वाली रिकमेंडेशन को ऑडिट कमेटी तैयार नहीं है दोबारा से रिकंसिडर करने के लिए and, uh, continue to disagree with the board of director, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से भी डिसएग्री कर रही है, तो उस केस में क्या है, यहाँ कुछ भी मतलब सॉल्व नहीं हुआ है, तो उस केस में क्या है, record reason for the disagreement and send its own recommendation to the member, ठीक है। क्यों मना कर रही है वो रिकॉर्ड करके और ऑडिट कमेटी को, ये सॉरी, क्यों मना कर, क्यों मना कर रहा है ये डिस, क्यों मना कर रहा है ये रिकॉर्ड, रीजन रिकॉर्ड करके अपनी ओन रिकमेंडेशंस मेंबर को दे देंगे। ये था हमारा प्रोसीजर कि हमें ऑडिटर कैसे अपॉइंट करना है। अब हम देखेंगे अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर, ऑडिटर का अपॉइंटमेंट कैसे कैसे करना है, सेक्शन 139, ठीक है। इसमें क्या है, हमारे दो तरीके के केसेस बनते हैं। फर्स्ट ऑडिटर को किस तरीके से अपॉइंट करा जाएगा ये उसका प्रोसीजर है, एंड सब्सिक्वेंट ऑडिटर को कैसे कैसे कौन कौन अपॉइंट करेगा उसका ये प्रोसीजर है, ठीक है। इसके लिए आपको एक चीज याद रखना है, ये वाली चीज आप याद रखेंगे। इसमें क्या है, सीएजी, सबसे पहले हायर अथॉरिटी सीएजी होती है। अगर सीएजी फेल हो जाता है अपॉइंट करने के लिए तो उस केस में हम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा, और अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फेल हो जाता है तो उस केस में मेंबर अपॉइंट करेगा, ठीक है। ये चीज आप याद रखेंगे, फिर बहुत ईजी हो जाएगा। अब देखो फर्स्ट ऑडिटर के केस में सबसे पहले क्या है, गवर्नमेंट कंपनीज होती है, एक, एक है हमारी अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज, ठीक है। अगर गवर्नमेंट कंपनीज है तो वहाँ सीएजी अपॉइंट करेगा, ठीक है। तो सीएजी, अगर सीएजी फेल हो जाता है तो board of director, board of director fail हो जाता है तो मेंबर अपॉइंट करेगा। मेंबर कैसे अपॉइंट करता है, मेंबर हमेशा जनरल मीटिंग में करता है। अगर एजीएम नहीं हो रही है तो आप ईजीएम कंडक्ट करा के तब मेंबर को अपॉइंट करना होगा उस केस में, ठीक है। अगर हमारी अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज है तो यहाँ सीएजी तो आएगा नहीं, ठीक है, तो क्या है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अगर फेल हो जाता है तो वहां उस केस में मेंबर अपॉइंट करेगा, ठीक है। आपको ये याद हो गया। अब अब एक चीज याद रखना हमेशा कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के केस में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जब भी अपॉइंट करेगा हम थर्टी डेज की लिमिट लेते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जब भी अपॉइंट करेगा यहाँ थर्टी डेज की लिमिट ली जाती है। ये मैं आपको थोड़ा क्यों सेलेक्टिव होकर क्यों बता रही हूँ ये सारी चीजें, क्योंकि जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा ना तो आपको क्लियर रहेगा माइंड में कि हाँ अगर गवर्नमेंट कंपनी से तो सिंपल सीएजी हायर अथॉरिटी पहले सीएजी अपॉइंट करेगा, ठीक है। डेज आपको याद रखेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के केस में आप कंफ्यूज ही होंगे, सिक्सटी डेज था या फिर फिफ्टीन डेज था, क्या था। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के केस में हमेशा थर्टी डेज होगा, ठीक है। अब देखो इसमें क्या है, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थर्टी डेज में अपॉइंट करेगा, यहाँ लिखा है थर्टी डेज, अगर फेल हो जाता है, इन केस फेल, अगर फेल हो जाता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो उस केस में मेंबर अपॉइंट करेगा। कितने दिन, कितने दिन के अंदर, नब्बे दिन के अंदर, ये आपको याद रखना है। फिर इसके बाद क्या है, यहाँ पर अगर गवर्नमेंट कंपनीज है, गवर्नमेंट कंपनीज में सीएजी अपॉइंट करेगा कितने दिन के अंदर, सिक्सटी डेज के अंदर अपॉइंट करेगा। अगर सीएजी फेल हो जाता है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था, ठीक है, आपको याद है। फिर उसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हमेशा थर्टी डेज में करता है। अगर हमारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फेल हो जाता है तो उस केस में मेंबर करेगा सिक्सटी डेज में, ठीक है। अब आपको कैसे याद रखना है, ये थर्टी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का एक ये आपको याद रहेगा थर्टी थर्टी होता है, ठीक है। अगर अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज में तो थर्टी नाइनटी, इसमें क्या है sixty thirty sixty, sixty thirty sixty, ठीक है, गवर्नमेंट कंपनीज के केस में आपको ये याद रखना है। अब इसके बाद इसमें आगे है सब्सिक्वेंट ऑडिटर, ठीक है। हमारा हमने देखा था फर्स्ट ऑडिटर में हमारा ये सीक्वेंस हुआ करता था, सब्सिक्वेंट ऑडिटर में आप हमेशा याद रखेंगे कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, ठीक है, मेंबर अपॉइंट करते हैं सब्सिक्वेंट ऑडिटर को, ठीक है। इसमें क्या है, अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज है या फिर गवर्नमेंट कंपनीज है। गवर्नमेंट कंपनीज है तो ऑब्वियसली सीएजी आ जाएगा, ठीक है। अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज है तो सीएजी तो आएगा नहीं, और board of director subsequent auditor का अपॉइंटमेंट नहीं करते हैं, तो उस केस पे हमारा मेंबर आ जाएगा, ठीक है। अब ये अब देखना है कितने टाइम में अपॉइंट करना है। सीएजी अपॉइंट करेगी 180 days from the commencement of the year, याद रखना क्लोजर ऑफ द ईयर नहीं है, कमेंसमेंट ऑफ द ईयर है, ठीक है। और इसमें क्या अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज के केस में मेंबर अपॉइंट करेंगे। मेंबर कैसे अपॉइंट करते हैं, जनरल मीटिंग में, ये आपको याद होगा, जनरल मीटिंग में मेंबर अपॉइंट करते हैं, ये क्लियर। अब मैं आपको बता देती हूँ कितने कितने टाइम के लिए होल्ड करेंगे, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर के केस में क्या है, conclusion of the first AGM, चाहे वो गवर्नमेंट कंपनीज हो चाहे फिर नॉन गवर्नमेंट कंपनीज हो, ठीक है, फर्स्ट एजीएम के कंक्लूजन तक होल्ड करेंगे। सब्सिक्वेंट ऑर्डर के केस में क्या होता है, अब आगे जितने भी ऑर्डर रहेंगे, मतलब फर्स्ट ऑर्डर के केस में तो फर्स्ट एजीएम तक है, अब उसके बाद जितने भी ऑर्डर अपॉइंट करे जाएंगे वो पांच साल तक के लिए रहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, hold office from first AGM to the six AGM, ठीक है, एक एजीएम से लेकर सिक्स एजीएम तक बीच में कितने साल बनते हैं? पाँच साल बनते हैं। तो ये क्या है? सब्सिक्वेंट ऑडिटर आगे के जितने भी रहेंगे वो पाँच साल होल्ड करेंगे। अगर अदर देन गवर्नमेंट कंपनीज है, और गवर्नमेंट कंपनीज के केस में आप याद रखेंगे hold the office till the conclusion of the AGM. जब तक जनरल मीटिंग का कंक्लूजन नहीं आ जाता तब तक इनको होल्ड करना है। फर्स्ट ऑर्डर केस में सिंपल फर्स्ट एजीएम के कंक्लूजन तक, और इसमें क्या है सब्सिक्वेंट ऑर्डर के केस में आपको याद रखना है पाँच साल ये, एंड द इसमें क्या था कंक्लूजन ऑफ द एजीएम। अब हम आगे देखेंगे जब कभी ऑडिटर को पहली बार अपॉइंट किया जाता है, before such appointment is made auditor shall give, auditor को क्या क्या चीज देनी होगी? पहला अपना रिटर्न कंसेंट देगा कि हाँ मैं रेडी हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, प्लस में एक सर्टिफिकेट भी देगा। सर्टिफिकेट में क्या क्या चीज होंगी? ये चार चीज होंगी। क्या क्या एलिजिबल है कि वो डिस्क्वालीफाइड तो नहीं है, बताएगा कि सर्टिफिकेट में मैं एलिजिबल हूँ, अपॉइंटमेंट मेरा टर्म्स के हिसाब से हुआ है, जो भी टर्म्स डिसाइडेड थे, ठीक है, appointment with in the limit हुआ है। आगे आप देखेंगे ट्वेंटी कंपनीज की लिमिट होती है कि कोई ऑडिटर बस ट्वेंटी कंपनीज में ऑडिट कर सकता है, तो ये क्या है विद इन लिमिट है, ठीक है। फिर इसमें क्या proceeding list of pending as disclose is true and correct, जो भी लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग्स डिस्क्लोज करी है इन द सर्टिफिकेट में वो ट्रू एंड करेक्ट है, ऑडिटर ये चीज सर्टिफाई कर रहा है, ठीक है। फिर इसमें क्या कंपनी शैल इन्फॉर्म, कंपनी को क्या इन्फॉर्म करना पड़ेगा जब ऑडिटर को अपॉइंट कर लिया जाता है, जब ऑडिटर को अपॉइंट कर लिया जाता है तो उस केस में कंपनी जो है इन्फॉर्म करती है ऑडिटर को और रजिस्ट्रार को विद इन फिफ्टीन डेज में इन द फॉर्म एडीटी वन। आप याद रखेंगे फिफ्टीन डेज के अंदर आरओसी को इन्फॉर्म कर दिया जाता है इन द फॉर्म एडीटी वन में। अब इसके बाद हम देखेंगे filing of the casual vacancy, ठीक है। कैजुअल वैकेंसी हम कैसे फाइल करते हैं, ठीक है। ये वाला ऊपर क्या था आपको सीक्वेंस याद होगा, सीएजी, फिर board of director, then member. Casual vacancy में आप याद रखेंगे कभी भी मेंबर का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर आते हैं कि वहाँ होगा कैजुअल वैकेंसी कौन फाइल करेगा, तो आप याद रखोगे मेंबर पे आपको कभी टिक नहीं लगाना है, ठीक है, मेंबर फाइल नहीं करते हैं। और कैजुअल वैकेंसी के केस में आपको डेज भी याद करने की जरूरत नहीं है, सिंपल आपको याद रखना सब कुछ यहाँ थर्टी डेज में होता है, ठीक है। ये याद हो गया आपको। गवर्नमेंट कंपनीज के केस में देखेंगे ऑब्वियसली सीएजी फाइल करेगा, ठीक है, और कितने डेज में करेगा, थर्टी डेज में। अगर सीएजी फेल हो जाता है तो कौन करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फाइल करेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कितने में, थर्टी डेज में। आपने ऊपर देख ही लिया थर्टी थर्टी डेज की लिमिट होती है यहाँ पर। अदर कंपनीज में क्या होता है, ऑब्वियसली सीएजी तो करेगा नहीं, other than, other than government companies है तो वहाँ कौन, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फाइल करेगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फिल करेगा, सॉरी फिल करेगा कैजुअल वैकेंसी, ठीक है। तो इस केस में क्या है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फिल करेगा, कितने डेज में करेगा, हमने ऊपर देखा थर्टी डेज में फिल करेगा, ठीक है। अगर एक यहाँ एक स्पेशल केस ये बन जाता है, ये आपको थोड़ा याद रखना है, इन केस ऑफ रेजिग्नेशन, अगर हमारे ऑडिटर ने रिजाइन करा है, ठीक है, तो उस केस में क्या है, अपॉइंटमेंट जो करेगा ना board of director, board of director appointment कर रहा था, तो यहाँ क्या है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो अपॉइंट करेगा वो अप्रूव करानी पड़ेगी by the company at general meeting, ठीक है, मेंबर्स से आपको अप्रूव करानी पड़ेगी और ये जनरल मीटिंग आपको कन्वीन करनी पड़ेगी विद इन थ्री मंथ्स, ठीक है, तीन महीने के अंदर आपको कंडक्ट करनी पड़ेगी of recommendation of the board. Board ने जिस दिन रिकमेंडेशन दिया ना, वहाँ से तीन महीने के आप, तीन महीने के अंदर आपको एक जनरल मीटिंग कंडक्ट करानी होगी। वहाँ पे जो भी आप ऑडिटर को अपॉइंट कर रहे हैं, ठीक है, उसको वहाँ अप्रूव कराना पड़ेगा बाय द शेयर होल्डर, ठीक है, बस इतना है सिंपल। कैजुअल वैकेंसी में आपको क्या याद रखना है, मेंबर का इन्वॉल्वमेंट कभी नहीं होता, थर्टी डेज सारी जगह होते हैं। एक रेजिग्नेशन का पॉइंट आपको याद रखना है कि रेजाइन के, रेजिग्नेशन के केस में आपको क्या एक अप्रूवल लेनी होती है जनरल मीटिंग में, जो कि कंडक्ट करानी होती है three months of the recommendation of the board, simple.
अब हम देखेंगे एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन एंड डिस्क्वालिफिकेशन। सबसे पहले हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी के अंदर क्या होगा, वो इंडिविजुअल है, अगर वो इंडिविजुअल है तो वो क्या सीए होना चाहिए, ठीक है। अगर फर्म के केस में क्या मेजोरिटी ऑफ द पार्टनर उसके सीए होने चाहिए, और एलएलपी के केस में क्या है, वो जो बंदे सीए हैं वही सिर्फ वही बंदे एक्ट और साइन कर सकते हैं on the behalf of the firm, ठीक है, सिंपल। अब इसमें डिस्क्वालिफिकेशन के अंदर आपको चीजें देखनी है, ठीक है। पहली बात तो आपको ये मैं जो एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन जो आपको बता रही हूँ, इसमें ये क्या है आईपीसीसी लेवल पे ज्यादा इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। इसमें क्या है आपको जस्ट रीड कर लेने हैं, ठीक है। अगर कोई पॉइंट आ जाए एक दो नंबर का तो आप कर सको। डिस्क्वालिफिकेशन के केस में क्या है, वो बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होनी चाहिए अदर देन एलएलपी, यानी एलएलपी होगा तो चलेगा। ऑफिसर और एम्प्लॉय नहीं होनी चाहिए ऑफ द सेम कंपनी, जिस कंपनी में आप ऑफिसर और एम्प्लॉय हो उस कंपनी के आप ऑडिटर नहीं बन सकते हो। थर्ड है पार्टनर नहीं होने चाहिए, एम्प्लॉयमेंट में नहीं होने चाहिए ऑफ द ऑफिसर और एम्प्लॉय के, ठीक है। फोर्थ है पर्सन और उसके रिलेटिव और उसके पार्टनर, कोई भी इन तीनों में से कोई भी अगर होल्ड करता है यानी सिक्योरिटी, कहाँ पर, कंपनी में, होल्डिंग में, एसोसिएट में, सब्सिडरी में, सब्सिडी ऑफ होल्डिंग कंपनी में, अगर वो होल्ड करते हैं, ठीक है, तो उस केस में वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, कोई भी सिक्योरिटी होल्ड करते हैं तो। लेकिन यहाँ एक एक्सेप्शन दिया है, अगर कोई रिलेटिव होल्ड करता है up to the face value of 1 lakh, ठीक है, फेस वैल्यू बोल रही हूँ मैं, मार्केट वैल्यू नहीं बोल रही हूँ, ठीक है, up to face value of 1 lakh तक का कोई रिलेटिव होल्ड करता है तो उस केस में वो पर्सन डिस्क्वालीफाई नहीं होगा, ठीक है। अगर ये एक्सीड कर जाता है 1 लाख से तो उस केस में क्या ऑडिटर को करेक्टिव एक्शन लेने होंगे within next 60 days to maintain the limit. अगर 60 दिन के अंदर, देखो सिंपल सी बात है, यहाँ 1 लाख से जैसी ज्यादा हुआ ना तो वहां क्या है आपको 60 दिन मिलते हैं, 60 दिन के अंदर आपको करेक्टिव एक्शन करने हैं कि हाँ 1 लाख तक ही ले, लेकर आ जाओ, मेंटेन द लिमिट, ठीक है। फिर नेक्स्ट केस देखिए इंडेप्टेड टू द कंपनी, अगर ये इनमें से कोई भी पर्सन या उसके रिलेटिव या पार्टनर कोई भी इंडेप्टेड है, मतलब कर्ज लिया हुआ है, कहाँ किस किस में, कंपनी में, होल्डिंग में, एसोसिएट में, सब्सी में and subsidiary of holding company, ठीक है, इनमें से किसी भी कंपनी किसी भी का भी इंडेप्टेड है, कितना अमाउंट का, 5 लाख से ज्यादा का कर्ज लिया हुआ है, तो उस केस में भी ये डिस्क्वालीफाई होंगे। थर्ड है हमारा गिवन is guarantee और security in connection with indebtedness of third person, किसी तीसरे बंदे के लिए इन लोगों ने गारंटी या सिक्योरिटी दी है ऑफ द अमाउंट ऑफ 1 लाख से ज्यादा, ठीक है, कहां पर, कंपनी में, होल्डिंग में, एसोसिएट में, सब्सी में, सब्सी ऑफ होल्डिंग, यानी ये तीनों में देखो पहली बात मैं बता दूं आपको ये लग रहा हो बड़ा है लेकिन क्या है ये तीनों सेम है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किसी बिजनेस रिलेशनशिप में नहीं होने चाहिए। बिजनेस रिलेशनशिप का मतलब क्या होता है, any transaction enter into for the commercial purpose, किसी भी कमर्शियल पर्पस के लिए कोई ट्रांजेक्शन एंटर करी है, कहां पर बिजनेस रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए, कंपनी में, सब्सिडरी में, होल्डिंग में, एसोसिएट में, सब्सी ऑफ होल्डिंग में एंड सब्सी ऑफ एसोसिएट में, ठीक है। इसमें अगर बिजनेस रिलेशनशिप में एंटर करते हैं तो सिंपल सी बात है वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे, लेकिन यहाँ दो एक्सेप्शन दिए हैं, मतलब इनमें आप अगर एंटर करते हो तो डिस्क्वालीफाइड आप नहीं होंगे। क्या nature of the professional services है, अगर किसी कोई प्रोफेशनल सर्विसेज दे रहे हैं, ठीक है, वो अगर नेचर है तो उस केस में डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे, या फिर ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में एट आर्म लेंथ प्राइस पे कर रहे हो, राइट, ठीक है, कोई ऐसा नहीं है कम रेट पे कर रहे हो या कैसा, आर्म लेंथ प्राइस पे जो सबके लिए रेट है उसी पर आप एंटर कर रहे हो, तो उस केस में भी आप डिस-, डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे। नेक्स्ट पॉइंट है रिलेटिव इज अ डायरेक्टर। अगर कोई रिलेटिव जो है डायरेक्टर है या इज एन एम्प्लॉयमेंट है एज ए डायरेक्टर, तो उस केस में भी वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट है कहीं पर तो वो ऑडिटर नहीं बन सकता। Holding appointment as an auditor of more than 20 companies, ठीक है, ये आप मैंने आपको पहले बताया था 20 कंपनीज लिमिट जो होती है ना वो 20 कंपनीज की होती है। अगर 20 कंपनीज से ज्यादा आप कहीं ऑडिट कर रहे हो तो उस केस में आप डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट है फ्रॉड। अगर आपने कोई फ्रॉड कंडक्ट कराया और 10 साल आपके कंप्लीट नहीं हुए हैं तो आप किसी भी कंपनी में ऑडिटर नहीं बन सकते हो, ये भी आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट है हमारा सेक्शन 144, 144। इसके अंदर क्या है, कुछ सर्विसेज दी है, ऑडिटर वो सर्विसेज नहीं कर सकता, जिसे हम बोलते हैं प्रोहिबिटेड सर्विसेज की लिस्ट, ठीक है। मतलब वो बंदा कंपनी में, होल्डिंग में और सब्सिडरी में ये सर्विसेज नहीं दे सकता। कौन कौन सी नहीं दे सकता, मैंने सिंपल इसके लिए कोड बनाया एड्स, ठीक है, एड्स। ए, ए से हमारा क्या है, ये 2 पॉइंट कवर हो जाते हैं। ए से accounting and book keeping services and actuarial services, clear, ठीक है। आई से हमारे 3 पॉइंट क्लियर हो जाते हैं, इंटरनल ऑडिट और इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी सर्विसेज और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग सर्विसेज, ठीक है, 3 पॉइंट ये क्लियर हो गए। आई से, डी से क्या था, design and implementation of any financial information system, ठीक है, ये वाली सर्विसेज भी नहीं दे सकता। एस से क्या था, हमारा सर्विसेज था जिसके अंदर हमारी कौन कौन सी होती थी, आउटसोर्स फाइनेंशियल सर्विसेज नहीं कर सकता, कोई भी मैनेजमेंट सर्विसेज नहीं दे सकता, और भी कोई अदर काइंड ऑफ सर्विसेज है जो भी प्रेस्क्राइब्ड है, ठीक है, वो भी नहीं दे सकता। ये हमारी क्लियर है आपकी लिस्ट, ठीक है, ये आपकी लिस्ट क्लियर है। ए से हमारे ये 2 हमारे कंप्लीट हो रहे थे, आई से हमारे 3 ये हो रहे थे, डी से हमारा सिंपल 1 था, एस से हमारा ये था, एड्स इसका कोड है, ठीक है, प्रोहिबिटेड सर्विसेज का। Now next topic is rotation of auditor. ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसे देख लीजिए क्योंकि इसमें एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। रोटेशन ऑफ ऑडिटर कहाँ किस किस कंपनी पे लगता है, मतलब कुछ कुछ टाइम के बाद ऑडिटर को रोटेट होना पड़ता है, तो ये किस किस कंपनीज पे लगेगा, सिंपल सी बात है, ऑल लिस्टेड कंपनीज, बड़ी बड़ी कंपनियों पे तो ये लगेगा ही, वन पर्सन कंपनी पे नहीं लगेगा और स्मॉल कंपनीज पे नहीं लगेगा। मतलब नहीं लगने का मतलब है इन पे कोई टेन्योर लिमिट नहीं है कि इतने टाइम बाद इनको रोटेट होना है, कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं है, ठीक। सारी लिस्टेड कंपनीज पे लगेगा और किस पे लगेगा, अनलिस्टेड पब्लिक कंपनीज और प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज, ठीक है। मैंने इसके लिए कोड बनाया यूपी में बोरिंग, you का मतलब है अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी, पी का मतलब है private limited company and borrowing का मतलब कोई और कंपनी जिसमें बोरिंग जो है इतनी इससे ज्यादा है, ठीक है। तो इस केस में क्या है, रोटेशन का कंसेप्ट लग जाएगा। इन दोनों में मैं paid up share capital check कर रही हूँ। अगर जितनी भी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनीज हैं उसमें अगर पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ या उससे ज्यादा हो जाता है तो वहां रोटेशन का कंसेप्ट लग जाएगा। अगर यहाँ जितनी भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज है उसमें पेड अप शेयर कैपिटल अगर आपका 50 करोड़ या उससे ज्यादा हो जाता है तो वहां पर रोटेशन का कंसेप्ट लग जाएगा। और कोई कंपनी जिसमें बोरोइंग्स जो है 50 करोड़ या उससे ज्यादा हो जाती है, बोरोइंग्स कहाँ से है, फ्रॉम the bank और पब्लिक डिपॉजिट, ठीक है, ये याद रखना प्राइवेट कंपनीज नहीं होती है क्योंकि प्राइवेट कंपनीज जो है डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। बोरोइंग्स जो है 50 करोड़ या उससे ज्यादा है तो उस केस में भी रोटेशन का कंसेप्ट लग जाएगा। इसके लिए सिंपल आपको ये कोड याद रखना है, यूपी में बोरोइंग्स, ठीक है। इसका कुल मिलाकर क्या था, लिस्ट, सारी लिस्टेड कंपनीज पे लगेगा और यूपी में बोरोइंग वाले पे लगेगा, वन पर्सन कंपनी पे नहीं लगेगा और स्मॉल कंपनीज पे नहीं लगेगा, बस आपको ये याद रखना है इसमें।
अब हम देखेंगे टेन्योर क्या होता है ऑडिटर का। इंडिविजुअल के केस में one term of the five consecutive year, consecutive year का मतलब है लगातार पाँच साल तक के लिए ये ऑफिस होल्ड करेगा, ठीक है। इंडिविजुअल के लिए वन टर्म का और फर्म के केस में two term of the five consecutive year, यानी कुल मिला के ये दस साल तक ऑडिटर बन सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद एक कूलिंग ऑफ पीरियड आ जाता है, मतलब एक ब्रेक आ जाता है, उसमें क्या होता है कंटिन्यूस फाइव ईयर्स का एक ब्रेक आता है, ठीक है। Not be eligible to be appointed in the same company, मतलब उसी कंपनी में आपको लगातार पांच साल का एक ब्रेक लेना होता है, मतलब लगातार, मैं ये याद रखना कंटिन्यूस है, ऐसा नहीं है दो साल का आप ब्रेक ले लो फिर चार साल काम कर लो फिर तीन साल का ब्रेक ले लो, उसे नहीं बोलेंगे कूलिंग ऑफ। कूलिंग ऑफ मतलब एक break continuous of the five years का होना चाहिए, ठीक है, क्लियर। फिर इसके बाद देखिए as on the date of appointment no audit firm having common partner, ठीक है। अब इसमें क्या लिखा है ऑन डेट ऑफ अपॉइंटमेंट, मतलब बाद में होगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिस दिन हम अपॉइंट कर रहे हैं तो कॉमन पार्टनर नहीं होने चाहिए उसमें, ठीक है। अगर ऐसा हुआ तो उस केस में आपकी पेनल्टी आ जाएगी वन फोर्टी सेवन के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा डीम्ड रीअपॉइंटमेंट, ठीक है। डीम्ड रीअपॉइंटमेंट का मतलब है रीअपॉइंटमेंट ऑफ रिटायरिंग ऑडिटर, जो ऑडिटर रिटायर हो रहा है हम उसी को दोबारा से अपॉइंट कर ले रहे हैं। वो कब होता है, if he is not disqualified, वो बंदा डिस्क्वालीफाई नहीं हुआ है, या फिर उसने अपनी अनविलिंगनेस नहीं दी है, या फिर एसआर पास नहीं हुआ है। एसआर में मतलब एसआर पास होने का मतलब वहां पे क्लियरली नहीं लिखा है कि हम अपॉइंट करेंगे किसी अदर ऑडिटर को, या फिर एक्सप्रेसली लिखा हुआ है कि he shall not be reappointed, ऐसा कोई एसआर पास नहीं हुआ है, तो उस केस में क्या है, जो रिटायर हो रहा है हम उसी को रीअपॉइंट कर सकते हैं। वेयर एट एनी एजीएम, किसी भी एजीएम पे नो ऑडिटर अपॉइंट या रीअपॉइंटेड, कि अगर किसी भी एजीएम पे अगर ऑडिटर अपॉइंट या रीअपॉइंट नहीं हो पाया, इस केस में क्या है आपका जो एग्जिस्टिंग ऑडिटर है वही आपका कंटिन्यू रहेगा। Now the next topic is provision relating to the audit committee, ठीक है। ऑडिट कमेटी का आप लॉ में भी पढ़ेंगे, मैं आपको यहाँ पे जस्ट इसमें एप्लीकेबिलिटी बताया गया है वो बता देती हूँ, इसको कैसे याद रखना है आपको। सारी की सारी लिस्टेड कंपनीज पे लगेगा। देखो सिंपल सी बात है, ऑडिट कमेटी बड़ी बड़ी कंपनियों में लग-, बनाया जाता है, और वो बड़ी कंपनी कौन कौन सी है, ऑल लिस्टेड कंपनी, सारी की सारी लिस्टेड कंपनीज पे। अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी में आपको क्या याद रखना है, top criteria, simple T O P, top criteria, T for turnover, O for outstanding loan और borrowings, B P for paid up share capital. अगर आपका टर्नओवर सौ करोड़ या उससे ज्यादा है, आउटस्टैंडिंग लोन पचास करोड़ या उससे ज्यादा है, and paid up share capital दस करोड़ या उससे ज्यादा है, तो ये कैसे याद रखोगे, सौ पचास दस, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, टॉप सौ पचास दस डिक्रीजिंग ऑर्डर, ठीक है। ये एप्लीकेबिलिटी आपको याद हो गया, क्लियर। अब हम आगे देखेंगे ऑडिटर्स रेम्यूनरेशन। ऑडिटर को क्या रेम्यूनरेशन दिया जाता है। देखो रेम्यूनरेशन के अंदर यहाँ पे क्या-क्या चीजें इंक्लूड होती है। In addition to the fees, जो फीस उसको देनी है ऑडिटर को वो तो आएगा ही आएगा, और कोई खर्चे अगर उसने करे हैं in connection with the audit, audit से रिलेटेड अगर उसने कोई खर्चे करे हैं वो भी उसमें रेम्यूनरेशन में इंक्लूड हो जाएगा। लेकिन other services rendered by him at the request of company, company की रिक्वेस्ट पे अगर कोई और सर्विसेज देता है तो वो उस रेम्यूनरेशन में इंक्लूड नहीं होगी, ठीक है। फीस के साथ साथ खर्चे इंक्लूड होंगे, अदर सर्विसेज को रेंडर करी है तो वो इंक्लूड नहीं होंगी। मैंने एक टेबल के थ्रू आपको यहाँ समराइज करने की कोशिश करी है फर्स्ट ऑर्डर और सब्सिक्वेंट ऑर्डर की मीटिंग, किस मीटिंग में रेम्यूनरेशन वगैरह कैसे दिया जाता है, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर के केस में बोर्ड मीटिंग और जनरल मीटिंग दोनों कर सकते हैं, लेकिन सब्सिक्वेंट में आपको जनरल मीटिंग ही कंडक्ट करनी पड़ेगी। सब्सिक्वेंट में मेंबर को ही रेम्यूनरेशन फिक्स करना होता है और मेंबर को ही अपॉइंट करना होता है, जो कि जनरल मीटिंग के थ्रू होता है, राइट। सब्सिक्वेंट में जनरल मीटिंग आ जाएगा and the remuneration fix by the member. और यहाँ क्या है, अगर ये मीटिंग कंडक्ट हुई है तो बोर्ड मीटिंग हुई है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, और जनरल मीटिंग हुई है तो remuneration fix by the member, member fix कर सकता है। मैंने ये सारा का सारा यहाँ आपको समराइज करने की कोशिश करी है जो कि आपको इजीली याद हो जाएगा। सबसे पहले क्या है, बोर्ड रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, ठीक है, बोर्ड रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। फिर क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट को हम विद इन थर्टी डेज में एडीटी टू फॉर्म, ये फॉर्म नहीं है, एडीटी टू में विद इन थर्टी डेज में सेंट्रल गवर्नमेंट को हम एप्लीकेशन करेंगे। Sixty days of CG approval, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट ने अगर आज अपॉइंट कर दिया, यहाँ से सिक्सटी डेज के अंदर हमें एसआर पास करना पड़ेगा, मतलब स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। एंड लास्ट में है हमारा अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हियर, ठीक है, जब कभी किसी को रिमूव करते हैं तो ओबीएच का पॉइंट हम लिखेंगे, ठीक है। अब हम देखेंगे direction by tribunal in case of auditor acted in fraudulent manner. अगर ऑडिटर फ्रॉडलेंट मैनर में कोई काम करता है तो उस केस में ट्रिब्यूनल क्या करेगी, ट्रिब्यूनल के क्या राइट्स हैं। इस केस में क्या है, ट्रिब्यूनल खुद से सीओ मोटो या फिर किसी एप्लीकेशन आई है सेंट्रल गवर्नमेंट से या फिर किसी पर्सन कंसर्न से, अगर वो ट्रिब्यूनल सेटिस्फाइड हो जाता है कि यस वो एक्टेड इन द, जो ऑडिटर है acted in the fraudulent manner और अबेटेड और कॉल्यूडेड इन एनी फ्रॉड और इन रिलेशन टू, आपको ये लाइन याद रखनी है एग्जाम में, ये आपको लिखना है कि हाँ उसने फ्रॉडलेंट मैनर में कोई काम करा है, अबेटेड है या कॉल्यूडेड है इन एनी फ्रॉड में और इन रिलेशन टू, तो उस केस में क्या tribunal by order, tribunal order दे देगा direct the company to change the order, company को ऑर्डर देगा सिंपल कि अपना ऑर्डर चेंज करो। If application is made by the central government, अगर यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट ने एप्लीकेशन करी है तो उस केस में ट्रिब्यूनल क्या करेगा, ट्रिब्यूनल विद इन फिफ्टीन डेज में मेक एन ऑर्डर, पंद्रह दिन के अंदर ट्रिब्यूनल ऑर्डर देगा कि ये बंदा जो है not function as an auditor, auditor की तरह काम नहीं कर सकता। यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो किसी अनदर ऑडिटर को अपॉइंट कर सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट में appoint another auditor in his place, ठीक है, क्लियर। इसमें नेक्स्ट है कि फाइनल ऑर्डर अगर पास हो चुका है, ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर जो दिया है वो final order has been passed, तो उस केस में क्या होता है कि अपॉइंट नहीं कर सकते वो as an auditor in any company for a period of five years. मतलब जो बंदा है जिसे फ्रॉडलेंट मैनर में काम करा है वो किसी भी कंपनी में, अभी तक तो हम पढ़ते आ रहे थे कि सेम कंपनी में आप फाइव ईयर का कूलिंग ऑफ लगाता है, यहाँ क्या है फाइव ईयर के लिए आप किसी भी कंपनी में काम नहीं कर सकते, any company for a period of five years, ठीक है, प्लस आपको फोर फोर सेवन की पेनल्टी लगेगी वो अलग, ठीक है, ये दो चीज आप याद रखेंगे। फिर क्या है, अगर फर्म, फर्म के केस में क्या है, अभी तक तो ऊपर इंडिविजुअल था, अब क्या है फर्म है। फर्म के केस में क्या लाइबिलिटी होगी, लाइबिलिटी जो है फर्म की भी रहेगी और पार्टनर की भी रहेगी, ऐसा नहीं है सिर्फ फर्म की रहेगी, फर्म की भी रहेगी पार्टनर की भी रहेगी जो एक्ट कर रहे हैं इन द फ्रॉडलेंट मैनर में, ठीक है। तो ये था हमारा ट्रिब्यूनल से रिलेटेड प्रोविजन। अगर कोई ऑडिटर फ्रॉडलेंट मैनर में काम कर रहा है तो ट्रिब्यूनल के पास क्या क्या हक है, ट्रिब्यूनल क्या क्या कर सकता है, ठीक है। अब हम देखेंगे, पहले मैं आपको बता देती हूँ, कहीं आप देख रहे होंगे कि, अ, स्टडी मटेरियल के मैंने कंटेंट उठाया और कहीं मैंने ये चार्ट्स खुद बनाए हैं, तो जहाँ स्टडी मटेरियल में क्लियर नहीं था, मतलब जहाँ मतलब अच्छे से नहीं लिखा हुआ था, वहाँ मैंने कोशिश करी है कि ये चार्ट्स के थ्रू मैं आपको ईजिली समझा सकूँ, ठीक है। तो सिंपल है वही कंटेंट, बस इससे क्या है आपको दिमाग में चीजें जल्दी कैच कर लोगे। चलो अब हम आगे देखते हैं रेजिग्नेशन ऑफ ऑडिटर, ऑडिटर का रिजाइन हो रहा है तो वो उसके रिलेटेड क्या क्या प्रोविजंस है जो कि हमारा कवर होता है वन फोर्टी सेक्शन में, ठीक है।
तो इसमें क्या ऑडिटर को 30 दिन के अंदर किस किस को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, कंपनी को इन्फॉर्म करेगा, आरओसी को इन्फॉर्म करेगा एंड द सीएजी, अगर वो गवर्नमेंट कंपनी का ऑडिटर है तो सीएजी को भी इन्फॉर्म करना पड़ेगा। 30 दिन के अंदर इसको इन्फॉर्म करना है। और आरओसी को जो इन्फॉर्म करेगा वो किस फॉर्म में करेगा, वो एडीटी थ्री में, अदिति थ्री में। मैं अदिति क्यों बोली यहाँ पर, क्योंकि हमारे क्या है एओसी फॉर्म भी होते हैं, एडीटी फॉर्म भी होते हैं, तो हमारा क्या है, हमारा माइंड कंफ्यूज होता है एग्जाम टाइम में कि कौन सा फॉर्म था। हमें ये तो याद आ जाएगा थ्री था, टू था, वन था, लेकिन ये एओसी था या एडीटी था। तो मैंने यहाँ अदिति से आपको याद करा रही हूँ, आपको अदिति थ्री के अंदर आपको बताना है। ऑडिटर ने कॉन्ट्रावेंशन करे, ऑडिटर ने इन्फॉर्म नहीं किया या फिर तीस दिन के अंदर इन्फॉर्म नहीं करा, तो उस केस में पेनल्टी क्या लगेगी, सिंपल मिनिमम लगेगी पचास हजार और ऑडिट फीस जो भी इसमें से कम हो, ठीक है, पचास हजार और जो भी वो ऑडिटर ऑडिट फीस ले रहा हो which ever is lower, जो भी कम है वो आपकी मिनिमम पेनल्टी हो जाएगी, ठीक है। मैक्सिमम लगेगी टू लैक्स, ठीक है, तो मैक्सिमम टू लाख की पेनल्टी लगेगी। अगर वो कंटिन्यूइंग डिफॉल्ट कर रहा है तो उस केस में पांच सौ रुपये पर डे के हिसाब से पेनल्टी लगेगी। यहाँ पेनल्टी पहले चेंज थी, अब ये अमेंडमेंट के थ्रू नई पेनल्टी आई है, तो आपको ये थोड़ा याद रखना है, इंपॉर्टेंट बन सकती है। Now next topic is appointment of auditor other than retiring auditor, मतलब जो रिटायर हुआ है हमें वो नहीं लेना, उसके अलावा कोई और ऑडिटर अपॉइंट करना है। शेयरहोल्डर जो है स्पेशल नोटिस पास करते हैं, उसमें क्लियरली लिखा होता है appointing other than a retiring auditor, ठीक है, हम रिटायरिंग ऑडिटर को छोड़ के किसी और को लेना चाहते हैं, या फिर क्लियरली लिखा होता है retiring auditor shall not be reappointed, ठीक है, रिटायरिंग ऑडिटर को हम अपॉइंट नहीं करेंगे, ठीक है, एक्सेप्ट, ठीक है, इसका एक एक्सेप्शन है, अगर उसने कंप्लीट कर लिया है अपने फाइव या टेन ईयर्स का जो हमारा टेन्योर होता है वो कंप्लीट कर लिया तो उस केस में स्पेशल नोटिस फाइल करने की जरूरत नहीं है, ठीक, ठीक है। अगर स्पेशल नोटिस फाइल हुआ है तो कंपनी क्या करती है, ऑन रिसिप्ट ऑफ नोटिस वो रिटायरिंग ऑडिटर को उसकी एक कॉपी दे देती है। रिटायरिंग ऑडिटर अब क्या करेगा, रिप्रेजेंटेशन देगा इन राइटिंग में एंड रिक्वेस्ट करेगा, एंड रिक्वेस्ट करेगा to its notification to the member. Company को बोलेगा इसका नोटिफिकेशन जो है मेंबर्स को दे दीजिए। अब कंपनी क्या करती है, in any notice state the facts of representation, मतलब बता देगी कि हाँ ऐसे ऐसे रिप्रेजेंटेशन दिया है ऑडिटर ने। और क्या करेगी, send a copy of representation to every member, मतलब सारे मेंबर्स को एक कॉपी भी रिप्रेजेंटेशन की भेज देगी। If copy of representation not sent, अगर कंपनी ने रिप्रेजेंटेशन नहीं दी है, क्यों, अगर रिसीव टू लेट, वो देर से मिली थी ऑडिटर के पास से, या फिर कंपनी डिफॉल्ट, कंपनी की खुद की डिफॉल्ट की वजह से, तो उस केस में कंपनी क्या करेगी, वो उसे read out at the meeting, meeting में रीड करेगी और क्या है file with the registrar, registrar को फाइल कर देगी। लेकिन इसका कुछ एक एक्सेप्शन है कि वहां कंपनी को ये सब करने की जरूरत नहीं रहेगी। अगर ट्रिब्यूनल सेटिस्फाइड हो जाता है on an application इधर ऑफ the company और एग्रीव्ड पर्सन, ठीक है, किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू अगर ट्रिब्यूनल सेटिस्फाइड हो जाता है कि राइट जो है are being abuse by the auditor, मतलब ऑडिटर जो रिप्रेजेंटेशन देकर अपने राइट को अब्यूज कर रहा है, ठीक है, अगर ये ट्रिब्यूनल इस बात से सेटिस्फाई हो जाता है, क्या रिप्रेजेंटेशन आपको सेंड करने की भी जरूरत नहीं है और ना ही मीटिंग में रीड आउट करने की जरूरत है, ये दोनों चीजों की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब है ceiling on number of audit, जो कि मैं पहले एक दो बार और पहले बता चुकी हूँ आपको कि नंबर ऑफ ऑडिट्स के ऊपर सीलिंग लिमिट है, मतलब मैक्सिमम बीस कंपनीज की आप ऑडिट कर सकते हैं, लेकिन आपको ये याद रखना है कि लिमिट जो है पर पार्टनर है, मतलब कोई फर्म अगर ऑडिट कर रही है उसमें तीन या चार पार्टनर हैं तो पर पार्टनर के हिसाब से मैक्सिमम वो बीस कंपनी की ऑडिट कर सकता है। और एक चीज और आप इसमें याद रखें, not included in the limit of twenty companies, मतलब ये जो कंपनीज है जब बीस कंपनी आप काउंट करोगे तो उसमें ये कंपनीज काउंट नहीं होंगी। कौन कौन सी, one person company, डॉर्मेंट कंपनी, स्मॉल कंपनी और प्राइवेट कंपनी जिसकी पेड अप शेयर कैपिटल 100 करोड़ से कम है, तो वो कंपनीज 20 कंपनीज में काउंट नहीं होंगी। तो मतलब इनमें क्या है, आपको एग्जेम्पशन मिली है, इनमें आप मतलब बिना लिमिट के ऑडिट कर सकते हैं। तो 20 कंपनीज की ऑडिट में ये काउंट नहीं होंगी। अब एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। In case of audit firm having the 3 partners, ठीक है, अगर 3 पार्टनर है तो ओवरऑल सीलिंग लिमिट कितनी होगी? सिंपल सी बात है 3 इंटू ट्वेंटी, क्योंकि पर पार्टनर बीस कंपनीज की ऑडिट होती है और 3 पार्टनर हैं तो 3 इंटू ट्वेंटी सिक्सटी कंपनी ऑडिट कर सकते हैं। ठीक है, सीलिंग और नंबर ऑफ ऑडिट्स आपका क्लियर है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे power and rights of auditor. इसमें जो इंपॉर्टेंट है मैं उसमें टाइम लेके बता दूंगी, बाकी इसमें एज सच कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं एक बार जस्ट रीड कर दे रही हूँ इसको। Right of access to books, मतलब ये क्या है, बुक्स बुक्स ऑफ अकाउंट वगैरह ले सकता है ऑडिटर को, जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट बुक्स वगैरह देखनी है, कोई इन्फॉर्मेशन, कोई डॉक्यूमेंट, कोई अदर इन्फॉर्मेशन जो भी है उसको अगर चाहिए तो वो उसके पास राइट है, ले सकता है। Second one is right to obtain information and explanation, ठीक है, इन्फॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन ले सकता है ऑफिसर से। And right to receive notice to attend general meeting, ठीक है, इसके पास हक है कि वो जनरल मीटिंग अटेंड कर सकता है, ठीक है, तो ये भी एक इसके पास राइट रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा राइट टू लियान। लियान का मतलब होता है जब्त करना किसी भी चीज को, तो इसमें क्या है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं इसको आपको बता देती हूँ। तो इसमें क्या है, general principle of law on which he has work, मतलब ऑडिटर ने अगर जिस चीज पे काम करा है, मे रिटेन द प्रॉपर्टी, उन वर्किंग पेपर्स को वो उन पेपर्स को वो रिटेन कर सकता है for non payment of his due. मतलब राइट टू लियान कब होता है, ऑडिटर ने काम करा उसके बदले उसे पैसा नहीं मिल रहा, उस केस में क्या है, उसके पास हक है कि वो उसको जब्त कर सकता है on on non payment of his dues, ठीक है, on non payment of his dues.